देखिए भारत एट नाइन कावेंद्र चौहान के साथ कि आपको बेत्रीन और सही सड़के दें जितने में हो गया उतरे में खुछ नहीं होना है तो सरकान लूट दिखा जाएगी आपको गर के अंदर भी वाइपर लगाओ और सड़क पर भी वाइपर लगाओ इसकी गल्टी है ठेके जाना था कि इंजिलियर अन्दा था अधा जो है एक बार फिर खराब हो जाती है जैसे अभी इनका क्या खराब हो गया रोड खराब है ना उसमा मुड़ गया ना ये इनको बार गिर गया बड़िया फिसलती सड़के मिली है आपको दन्यवाद दीजे सरकार का कि नमस्कार आज का भारत एट नाइन अंडमान निकोबार से नहीं है और नाहीं किसी ओशियन के किनारे बसे किसी टापू से है यह दरसल दिल्ली का संगम बिहार इलाका है जो सड़कों पर बसा है या पानी के बीच बसा है यह सवाल जो है वो लगातार यहां की जनता पू क्यों बनी और अगर बनी तो फिर यह चलने के लिए बनी कि किस लिए बनी क्यूंकि आम लोग जो हैं वो इस तरीके से ही जाते हैं और आम लोग कई सालों से कई वर्षों से कई दश्कों से इस तरह से ही जाते आते रहते हैं यह मेरे बिल्कुल पीछे एक आटो आ रहा है इसका जो ग्राफ बनाय गया था वो दरसल किसी और तरीके से चलने के लिए बनाय गया था और तो को सीधे चलाने के लिए बनाय गया था कि यह फॉर्टीपड डिग्री एंगल में बनाने के लिए चलाती है यह, रोड़ आ बड़ा अरेस Parte कुई देखता है यहां बहुत जाएंदर वही बता रहा था वही बात कर रहा था वही बात कर रहा था कि जिस तरीके से यहां जाम की स्थिति आपकि जो रहती है और आटो जो है वो दरसल सीधे बनने के लिए बनाए गए हैं लेकिन जिस तरीके सोटों हैं चल रहे हैं आप से बात करना मुश्किल हो जाएगा बीच में ये पानी का जो टापू है ये समस्या है हाँ जी बात करना चाहरे हैं लेकिन अभी आप हमसे दूर हैं पानी पार करके आना पड़ेगा नाव लेकर नहीं आए घर स अगली दफ़ा आएंगे तब नाव लेकर आएंगे तब आपसे मुलाकात करेंगे खूब बात करेंगे ठीक है हां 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 बिलकुल ठीक है बारा महिने ऐसी रहता है अच्छा चलिए तो ये जाम जो है यहाँ पर रोज लगा रहता है जाम को जादा जी सरकार साब कहती है अच्छा यह हमें मिल गए थोड़ा सा पानी से उपर है एक मिनट पूछ लूँ यहाँ पर लाइसेंस सामाने लगता है कोई हैवी लाइसेंस लेना पड़ता है यह जाम की जो इस्तिति आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर जाते हैं लेकिन जी कुछ नहीं करने वा आप रुके रुके पीछे से बोलकर जा रहे हैं आईए जी बताइए पानी जूते हाथ में लेकर जाना पड़ता है इतने बारिस के ओजे होता है यहाँ पर इतना महल खराब है जिसको जवाब नहीं है यहाँ बहुत कितरे इदर आई इदर आईए आप तो ठीक है काफी द देखो वहाँ जाके सर फोटो लो आप वहाँ जाके देखो आओ दिखाईए बचा के यह पीछे यहाँ पर खत्रा बड़ा जादा है यह सडक पर ठीक है चलिए इतने चोरी चका यहां खत्रा यहां आटो वला सब मर रहें यहां पर रिख से उनट रहें यहां पर ऐसे से महल चल रहा है यह नाला भी बता रहें आपके अभी बनवाया था और उसका हो नहीं पाया उद्गाटन उससे पहली तूड़ गया देखिए नहीं वहाँ जाके सा कोई बोलने वाला नहीं है यहां मुझ भर देते बस हो गया विदाय कौन है यह क्या नम है उसका इस महुनिया है यहां वोट आप उन्हीं ही दिये थे वोट हम सिर्फ बीजेपी के देते हैं अच्छा हम बीजेपी को वोट देंगे बीजेपी के आदमी है तो सड़ा कैसी नहीं मिलेगी तो कैसी मिलेगी आपने स्थानिये नेता को देखकर वोट देना चाहिए कि बीजेपी कॉंग्रेस को काम करने वाला और कुछ नहीं होता कैसा काम कर रहे है यह पानी को भरके दे रहे हैं यह इसका है ना भी यह क्या बोलता है इसका दिने से महुनिया आगा लोग वहां देखने चल रहे हैं कि जहां पर बता रहे हैं कि एक नाला था वो बना था उसका उद्घातन नहीं हो पाया उससे पहले ही वो नाला टूट गया में रोड़ से जुड़ता है क्या यह सामने आ यहां पर अच्छा चाहिए जो गली है इसका गली का कोई अलग से पूरा चुछुके और लिए निकल रहे हैं सामाने लोग नहीं कर पाते हैं यह तरहिए और पूरा हुआ कि यह तो सोच्छे बहुतिए अब इंगीनियर को अगर कुछ कहूंगा तो मान जाएगा ठेकेदार को को भी कुछ कहूं गा, इढयाँ आब इनको ठेके-दार को कुछ कहेंगे तो बुरा मान जाएंके, हैं इंजीनेर को कुछ कहेंगे, तो बुरा मान जाएंगे, यह नाला बनने से, इसका उद्रघांटन होने से पहली धनाम, आगे तलिक जाएं न आगे तलीट भी है, आगे तरी बना हुआ था अब पूरी तरीके से धड़ाम हो चुका है तो यह आगे भी है यहां पर यहां तक यह नाला जो है यह बनवाए गया था लेकिन उध्गाटन से पहले ही इनका खुद का उध्गाटन हो गया और तूट के यह तीन-तेरा हो गया ठीक है चली आगे बढ़ते हैं यह एक यह पूरा नाला था जो यहां पर बनाए गया था लेकिन इसके बाद अब इसकी जो काया कलब है पानी बनने से बार बना खूट और नाला इस जब रहा दिर देख नाला तो पानी बनने से नाला तो यह नह दो टूटत जोड़ाया नहीं नाला बना के छोड़ दिया तो पानी बार वो गिरिया वह हैवी इंजीनियर आट वह जिसंटी न बनाए होग दसक्षिघ सब्सक्राइब है इतले नहीं आपका सैय दो चल रहा है नाला वाला धढम हो गए एसी है यह द्रश्छ kı implication के लाग MitarLike इसको बनाया गया था और बनाने के बाद बताया जा रहा है कि इसका उध्गाटन भी नहीं हो सका लेकिन उससे पहले ही यह धड़ाम हो गया आगे और भी कुछ लोग हैं और भी कुछ युवा आएं बुज़ुर्ग हैं बच्चे हैं उनसे भी बाच्छीत करेंगे सरकार भी कुछ करके राजी नहीं कोई भी करके राजी नहीं है आज बच्पन से लेकर कि अब तक वह जो हालत पहले थे वह हाला तब है जो सामाने सड़के होती हैं बढ़िया बढ़िया नॉड़ा की दिल्ली की वहाँ पर चलने में तकलीफ होती होगी आदत तो यहां की पड़ गई है तो वह बता तो रहां कि जब यह मीटी का थ सब खुदी जिम्मेदार है यहां की पब्लिक जिम्मेदार है अगर पब्लिक यह मान ले जो हमें इस रोट को शुरक्षा को बड़ी गंभीरता के साथ यहां पर जितने आटो वाले निकल रहे हैं इसमें जो बैठे हुए हैं आपको पता अगर आटो गिरने की कितनी संभा कित्या खत्रा जान जोखी में डाल कर सब लोग निकल रहे हैं उसके बावजूद निकल रहे हैं तो फिर इसका जिम्मेदार कौन है आप लितने धुक होगा सब ज मालि में ढल दे। यो तब कुछ करना ही नहीं है सब जनता को करना बीजेपी को दिया आप खुद होड़ी ना यहां पर साफ सभाई करने रहता था यहां पानी नहीं रुखता था सब को देख के थक गया सर सारे आईसे ही आईसे रहा और यह भी है यहां के पाली के अगर सब कुछ ठीक हो जाएगा ना तो फिर वहां माथा टेकने भी नहीं जाएंगे यह भी चार देना अगर सड़क पर रस्ती बांद गया खुदी आप लोग खड़े हो जाएंगे कि यहा तब भी कुछ नहीं होगा दरना हमारे बतीजा ने खुद दिया था पूरी रोड में रोड को जाम किया था और अभी हुआ यहां पर धन्रा जैसा कुछ हुआ है दरना ना किसी ने दिया हो लड़ा हो कोई की सड़क बनवाओ यहां कई बार धन्ना हुए परदर्शन हुए लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुए दूसरी बात है कि हम बेब खूप इंसान है जो नेताओं के जहांसे में आ जाते हैं उनकी मीटी मीटी चुनावी वादे यह सब बादे उसमें हम लोग फस जाते हैं क्योंकि मतदान करना एक अपना धर्म वो नेतिक अधिकार करते हुए लास्टाम उसके बाद से बस यही हालात है जब भी बारिश होती होगी इससे तो मेरे ख्याल से जादी पानी भर जाता होगा वहाथ तीन-तीन फूट पानी बरता है तीन-तीन फूट यहां से बुजर्ग निकलते होंगे महिलाएं निकलती होंगी छोटे-चोटे बच्चे कैसे बहुत परिशांनियों को बहुत परिशांनियों को सामना करना पड़ता है आपन में अत्रम तौफिक हाई है कि कूछ सी क्लास में हो लोगा क्या कर दान लिया है! नहीं करो के पड़ाइठान लिया है चलो ठीक है यह खाते हो घर पर पता नहीं लगता कैसे पता नहीं लगता जब खाते हो दान्त लाल हो जाएगा तो पता कैसे नहीं चलेगा दान्त को साफ करते हैं काई जैसे घर पहुंचने से पहले दान्त को साफ कर दोगे कब से खा रहे हैं कि तुम फैला हो ना तो बहुत दूर तक फैली जी अच्छा चलो ठीक बड़ी क्यों सावाला कोई सावी उठा लें 20 रुपए का है तो यहां के जो लोग अंदर वाले मास करीते हैं को मैं क्या खतरा क्या यह बताओ भाई जब कोरुना इधर से जापाएगा अंदर कियों क्यों नहीं जापाएगा चला के करूंच करने का इतनी शांदार है तो वह तो ब्यंगम दृष्ष वह तो देख लिया वह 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 भी देख लिए अगर अगर इससे भागेंगे इंटर्विव कैसे देंगे आके चलके चलिए तो कोरोना भाई पूछ रहा था आपसे कि यह जो 20 रुपय का आप दे रहे हैं जब कोरोना अंदर पहुचता ही नहीं है जब सड़के इतनी शांदार हैं फूटी-फूटी हैं तो फिर आप कैसे कोन खरी रहा था यह मास्क बेच रहे हैं एक तो मैंने का भाईया जो इतनी शांदार सड़के हैं आपकी जसमयुआ में सड़क आप पानी में समझने में मुझे समय लग गया लाष़ा और रुना को यशे फेंगों में करौना कोजिए फीजिए उर्टर गाचिंचु छीघा है जया डान को यजिगान वह नुर्धवी हाँ कहने का मतलब है सर हमने पहले आपको पता है आपके टेक्स के पैसों से ही जो छोटी-छोटी आप चीजे खरीते हैं उसमें भी आपका टेक्स करता है उसका आपका सरकार की जिम्मेदारी है कि आपको बेतरीन और सही सडके दे जितने में हो गया उतने में खुश नहीं हो पूरा ले गई सरकार आप से पूरा पैसा ले रही है तो अगर सरकार आपको सडक नहीं दे रही तो इसमें सरकार की गलती है सर ऐसा है कि अभी 15 दिन पहले या 20 दिन पहले रोड बनी है जो भी हमनों जिन्दई वक्त काटा हमारे यहां पे कम सम तीस साल हो गए हमने तो बहुत कुछ देखा वहां तक बनी है बस वहां तो फिर क्या मतलब यह बन गई है उपर वाली की शुकरिया है यह उपर वाली की मह मेरवानी नहीं कहने का मतलब होना चाहिए हमने इनको भोड दिया काम हो रहा है जो भी अच्छा हो रहा है तक्स का पैसा है घूम फिरकर नेताओं का काम है इसको आपकी वेवस्थाओं के लिए लगाए ठीक है बहुत-बहुत शुक्रिया तो जैसे हमारे टेक्स से बंदा नाला बन रहे है क्सा का मतलो तो जागा अभी तो नमस्ते करेंगो उसे अभी सब्सक्राइब निकल पार यह कहां आप हवाई जाज लेकर निकल रहे हैं तो यहां साइकल जाने की जगा नहीं है यहां वाई जाज लेकर निकल लिए अपना ठीक है कालवा चाचा ऑखला यहां से कैसे निकला है बढ़िया से निकला वहाँ जाया अपको मुआ रखो जरनी हैपी जरनी तो यह सड़के जो हैं अपने अधबुत है कलाकारी है काफी शांदार कलाकारी निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है आप izarre सडके यह लाकारी अपने साब से दिखाई गई है तो यह लाका है हम यहाँ पर घूम रहे हैं कौन सी जगाई यह संगंब्यार की गली कौन सी है कौन सी का लिए नमर क्लास में पढ़ते हो आठ भी में कितने साल ओगा यहां रहते हुए बच्पन से रह रहे हैं जी क्या लगता है कि आदा मंत लग जाता है इसकूल जाते हो तो इनी रास्तों से होते हो जाते हो गे गर के अंदर भी वाइपर लगाओ और सड़क पर भी वाइपर लगाओ जा करो यह उंची नीची बनाई है ना कलाकारी है ना यह इंजिनियर की कौन इंजिनियर था कलाकारी नहीं है यह सब ठेकेदारे की कलाकारी है उससा आता ठेकेदार पर क्यों नहीं आएगा देखो आगे जाके गड़्याना नाला बनाया गिर गिया दस गिया किसकी गलती है ठेकेद लगाई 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 बढ़िया है फोटो के आप बीडियो बना लिए आपका बढ़िया हाँ लगाई आप लगाई यह बढ़िया तो यह सड़क जो एक बार और पताना कौन सी है यह आठ आने आने और संगम वियार यह इलाका है जहां की सड़के जो है प्रिसिद्ध हैं अपने आप में यह जो इतनी बेहतरी शांदार सड़के हैं कभी कोशिश करी सरकार वालों से कहने कि कि इसको एतियासिक स्थल घोसित कर दो कहना तो चाहिए वैसे अपने आप में बड़ है अब आपने नई बात क्या करेंगे कभी दिखे तो तो बात भी करें कम दिखते आप तो बड़िया काम कर रहा है यहां से टूटे फूटे आते हैं यहां से सही होगे जाते हैं चलिए तो यह संगम वियूम्वियार की गली है जहां आज हमारा भारत 89 का किर में वह चल रह बनकर तयार हो जाएगा को जाएंगे कैसे निवा ढ़न कर तयार हो जाएगा पहुंचाएंगे कि इता इता कितने वाले निचे कारपेंटर अचा आप यहां पर आखिरी फिनिश देते तो यह वाला आज बनकर तयार हो जाएगा मजबूती है क्यों नहीं है यहां तो कहीं मजबूती कुछ है ही नहीं नाला टूटके गिर रहा है सड़के टूटी पड़ी है तो यह संगम व्यार का इलाका था जहां आज हम लोग मौजूद थे और हम लोगों ने आपको वो सड़के दिखाई वो सड़क आप देख सकते हैं क्यामरा में से कहूंगा थोड़ा जूम करके उनको दिखाएं ताकि आप देख सकें कि यह सड़के हैं यह यहां की विवस्ता हैं यह यहां का हाल है और काफी सालों से कितने साल हो गए लगभग इन सड़कों की इसी हाल में महीने दिन भी नहीं पूरे रोड बने हुए बादरागी तो पांच साल से तो ठीक है चलिए तो यह सड़क है इसको बनवाया तो जाता है इसा बताया गया कि चुनाओं से पह जैसे इन्होंने बताया कि चुनाओं से पहले यह भारत में एक बड़ी विशेश चीज है भारत के चुनाओं में बड़ी विशेश चीज है कि भारत में जब चुनाओं पास आते हैं तो विवस्थाएं जो है वो अपने आप से ठीक होने लगती है लेकिन चुनाओं के जा था खड़क पर खड़े रहते हैं इसका का वुच मुचों पनाइग औस पैसा जले हुए लेकिन जहांके लोगों को जिस्तरीके से गांत वख्यकर के पाथ ठीक है तो यहां का यह हाल है जो बताने की कोशिश करी आपको और दिखाने की कोशिश करी संगम-बिहारी यह इलाका है जहां कि यह सडके थी और अपने आप में वड़ी विच्चित्र सडके है य HOY कई य दशक मतब तीन दशक हो चुक है इसा बताना है लोगों का कि तीन दशकों से इस सड़क जो है इसी हाल में है और इसी तरह से यहाँ पर रोजाना जाम लगता है इसी हाल में रोजाना यहाँ पर जो लोग है वो इनी परिशानियों के साथ होकर गुजरते हैं लेकिन आज तक इन सड़कों पर किसी ने भी कोई द्यान नहीं दिया आज तक इन सड़कों को उत्री शांदार तरीके से नहीं बनाये गया जितना बनना चाहिए था आज के लोग यहां के लोगों को दरसल इन चीजों की आदत सी हो गई है लोगों को यहां पर कहना है कि उनको इन सड़कों की आदत हो चुकी है इन सड़कों बढ़िया है फिसलती सडके मिली है आपको धन्यवाद दीजे सरकार का थैंक्यू बोलके चले गए धन्यवाद दिया उन्होंने सरकार का कि सडके फिसलती हुई बनाई है पानी पर सडक बनाई है तो फैसिलिटीज है जो संगम बिहार की इन गलियों को इन सडकों को मिली हुई है और बाकी सब ठीक है लेकिन दिल्ली में जब भी वारिश होती है त किसी तरीके से तूटी सडके हैं वहाँ पर पानी भरता है लोग गिरते हैं फिसलते हैं जानका जोके मुटाते हैं लेकिन इन सबका जिम्मेदार कौन है इन सबकी कौन जिम्मेदारी लेगा इसका सवाल का जवाब किसी के पास नहीं है लेकिन लोग हैं कि इस चीज को सामा तो घबराक आए रहे इतना नाम लेने में घबराएंगे क्या ठीक है तो यहां के लोग जरसल देखिए कि बोलने को पसंद नहीं करते हैं चलिए ठीक है दिनेश महुनिया जो यहां के विदायक है और बाकी सड़कों का जो कुछ हाल है वो किस तरह का है वो हमने आपको दिख आप से मुलाकात होगी शुक्रिया नमस्कार आज का भारत एक नाइन अंडमान निकोबार से रही है यह दरसल दिल्ली का संगम बिहार इलाका पानी भर के पैंट बोल के जाना पलता है यह पीजेपी को वोट देंगे बीजेपी की आत्मिया तो सड़क ऐसी नहीं मिलें तो गर के अंदर भी वाइपर लगाओ और सड़क पर भी वाइपर लगाओ जैसे अभी इनका खराब हो गया रोड खराब है ना उसमा मुड़ गया ना यह वार गिर गए बढ़िया फिसलती सड़के मिली है आपको दन्यवाद दीजे सरकार का झाल